नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं कंटोला के फ़ायदे और नुकसान के बारे में। कंटोला एक सब्जी है जो आमतौर पर मानसून के मौसम में भारतीय बाज़ारों में देखी जाती है। इसमें कई स्वास्थ्य लाभ होते हैं और यही वजह है कि भारतीय उपमहाद्वीप के अलावा अब इसकी खेती दुनिया भर में शुरू हो गई है। इसे टिसलेल, काकरोल, कांकरो इत्यादि नाम से भी जाना जाता है। इसकी मुख्य रूप से भारत के पर्वतीय क्षेत्रों में खेती की जाती है। इसकी बेल का जीवन काल तीन से चार महीने का होता है। कंटोला का वनस्पति नाम मोरमोडिका चरंशिया है, जो कुकुरबिटेसी प्रजाति का एक पौधा है। अंग्रेजी में इसे स्पाइनी गार्ड या टीजल गार्ड कहा जाता है। कंटोला देखने में करेले के समान होता है, लेकिन यह साइज में करेले से छोटा होता है। इसकी बेल धीरे धीरे बढ़ती है। आइए जानते हैं हम सभी आज इसके फायदों के बारे में। मुख्यतः आप सभी देखे होंगे गांव में, जंगलों में, खेतों में मुख्यतः ये आसानी से देखने को मिल जाता है। यह पचने में हल्का होता है, यानी कि आप अगर इसका सेवन करते हैं तो ये आसानी से पच जाता है, सुपाच्य होता है। इसे विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं के इलाज के लिए दवा के रूप में उपयोग किया जाता है। इसमें विभिन्न रासायनिक यौगिक होते हैं जो मानव शरीर के लिए फायदेमंद होते हैं। कंटोला कैलोरी में कम होता है क्योंकि प्रति 100 ग्राम में केवल 17 कैलोरी होती है। यह फाइबर, खनिज, विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट जैसे विभिन्न पोषक तत्वों से भरा हुआ होता है। तो आइए जानते हैं आज हम सभी इसके स्वास्थ्य लाभों के बारे में। सबसे पहले तो कंटोला के फायदे प्रेगनेंसी में उपयोगी होते हैं। जी हाँ, गर्भावस्था के दौरान कई महत्वपूर्ण स्थितियां पैदा हो सकती हैं। उनमें से एक समस्या है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स। कंटोला की ताज़ा हरी फली फोलेट, विटामिन बी, सी का अच्छा स्रोत है जो कोशिकाओं के विकास और प्रजनन के लिए आवश्यक होता है। यदि गर्भवती महिलाएं गर्भावस्था के दौरान अपने भोजन में कंटोला को शामिल करती हैं तो यह न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स होने के संभावना को कम कर देता है या ख़त्म कर देता है। इसके अलावा ये कैंसर के उपचार में भी लाभकारी होता है। कैंसर के कारणों में से एक है हमारे शरीर में अत्यधिक विषाक्त मुक्त कणों की मौजूदगी होना। कद्दू की ताज़ी हरी फली विटामिन सी का स्रोत होती है, जो स्वयं में एक बहुत ही अच्छी प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट होती है। कैंसर की संभावना को कम करने के लिए विटामिन सी हमारे शरीर से अधिक विषैले पदार्थों को, मुक्त कणों को बेअसर करता है। इसी की बदौलत आप कैंसर जैसी बीमारी से भी बचे रहते हैं अगर कंटोला का सेवन करते हैं तो। इसके अलावा ये स्किन के लिए बेहद फायदेमंद होती है। कंटोला में बीटा कैरोटीन, अल्फा कैरोटीन, ल्यूटेन और जेक्सैंथिन जैसे फ्लेवोनोइड्स पाए जाते हैं। ये सभी यौगिक आपकी बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करने में मदद करता है। यह आपकी त्वचा को स्वस्थ रखने में आपकी सहायता करता है। इसके अलावा यह विभिन्न प्रकार के त्वचा रोगों से भी शरीर को स्वस्थ रखता है। इसी के साथ साथ ये आँखों के लिए भी बेहद फायदेमंद होता है, दृष्टि में सुधार लाता है। इसमें विटामिन ए भी पाया जाता है जो कि अच्छी दृष्टि यानी कि नज़र के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। आप अपनी दृष्टि में सुधार करने के लिए इसे अपने भोजन में शामिल कर सकते हैं। इसका सेवन आपकी आँखों के साथ साथ आपके शरीर के लिए भी लाभकारी होता है। कुछ मिनटों के लिए पानी में कंटोला बेल के पत्ते उबाल लीजिए। कंटोला के बेल के पानी में एक टीस्पून कच्चा शहद मिलाइए और इसका सेवन कीजिए। वायरल बुखार के इलाज के लिए आप इस मिश्रण को पी सकते हैं। ये बहुत ही लाभकारी औषधि है। इसके अलावा अगर किसी को बवासीर हो तो बवासीर की बीमारी में आप बवासीर से राहत पाने के लिए औषधि के रूप में कंटोला का उपयोग कर सकते हैं। कंटोला का पाउडर तैयार करें। बवासीर का इलाज करने के लिए एक दिन में दो बार पाँच ग्राम कंटोला पाउडर और पाँच ग्राम चीनी को मिक्स करके सेवन कीजिए, आपको अवश्य लाभ होगा। इसी के साथ साथ अगर किसी को खांसी की समस्या है तो खांसी एक आम समस्या है जो कि जो अचानक बदली हुई जलवायु और वायरस और बैक्टीरिया के कारण बच्चों और वयस्कों में देखी जाती है। यदि आप खांसी से पीड़ित हैं तो आप खांसी को नियंत्रित करने के लिए पानी के साथ एक दिन में तीन बार तीन ग्राम कंटोला पाउडर ले सकते हैं। कोहरे और वायु प्रदूषण के कारण श्वास लेने में समस्या तेजी से बढ़ रही है। श्वास की समस्याओं का इलाज करने के लिए आप इसका सेवन कर सकते हैं। 250 से 500 मिलीग्राम कंटोला रूट पाउडर को एक चम्मच अदरक का रस और एक बड़ा चम्मच शहद मिलाकर के सेवन करें। इसे किसी भी तरह की श्वास लेने की समस्या में तुरंत राहत मिलती है। इसके अलावा स्टोन के ट्रीटमेंट में भी कारगर होता है ये। जी हाँ, यदि कोई व्यक्ति गुर्दे की पथरी से पीड़ित है तो वह कंटोला का उपयोग करके गुर्दे की पथरी से राहत पा सकता है। एक गिलास दूध या पानी में 10 ग्राम कंटोला पाउडर मिलाइए और गुर्दे और मूत्राशय की पथरी को निकालने के लिए रोजाना पीजिए, आपको लाभ होगा। इसके अलावा ये पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है। इसमें फाइबर होता है जो पाचन को उत्तेजित करने में मदद करता है। यह अपच और कब्ज की समस्या का इलाज करने में मदद करता है। इसीलिए अगर आप अपना पाचन बेहतर रखना चाहते हैं तो कंटोला का सेवन शुरू कर दीजिए। इसी के साथ साथ ये हाइपरहाइड्रोसिस से भी आपको राहत दिलाता है। अगर आपको अधिक पसीना आने की समस्या से शर्म महसूस हो रहा है तो आप हाइपरहाइड्रोसिस से राहत पाने के लिए कंटोला का उपयोग कर सकते हैं। कंटोला पाउडर के साथ स्नान करें, इसे प्राकृतिक स्क्रब के रूप में प्रयोग करें। इससे अतिरिक्त खराब गंध और पसीना आना भी कम हो जाएगा। इसके अलावा इससे आपको चिकनी त्वचा भी मिल जाएगी। इसी के साथ साथ इतने फायदों के साथ साथ नुकसान भी होता है कुछ एक कंटोला का। आइए जान लेते हैं इसके नुकसानों के बारे में। कंटोला आपके पाचन तंत्र को ख़राब कर सकता है, खास करके अगर आप बहुत अधिक मात्रा में कंटोला के रस का सेवन करते हैं तो आपको पेट दर्द या दस्त का अनुभव हो सकता है। अगर दस्त या पेट दर्द दो से तीन दिनों तक लगातार रहता है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर परामर्श कर लें। इसका प्रभाव रक्त शर्करा के स्तर को कम कर देता है, जो अनियंत्रित मधुमेह वाले लोगों के लिए संभावित रूप से फायदेमंद हो सकता है। लेकिन जो लोग निम्न रक्त शर्करा के स्तर की समस्या से ग्रस्त हैं, उनके लिए इसका सेवन अच्छा नहीं होता है, क्योंकि इसके सेवन से ब्लड शुगर का लेवल कम हो जाता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी या स्तनपान के दौरान इसका सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से अवश्य बात कर लेनी चाहिए। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक अन्य महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।